हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका ABC ACADEMY पर। फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में आप स्पार्क पब्लिकेशन model practice set number आप फोर देख रहे हो। इससे पहले आपको सेट नंबर वन टू थ्री बिहार सचिवालय के लिए ग्रेजुएशन लेवल का जो आपका वैकेंसी आया था उसके लिए क्लास करवा दिया गया है। आप लोगों में से जो लोग नए होंगे इस क्लास को आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, आप एक बार प्लेलिस्ट में आकर चेक करिएगा। आपके बिहार सचिवालय, bssc, बिहार एसआई वगैरह के लिए काफ़ी सारा सेट अवेलेबल है, तो आप एक बार प्लेलिस्ट में आकर चेक कर लीजिएगा, ठीक है। अगर क्लास अच्छा लगेगा तो चैनल से जुड़ जाइएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए और इसका राइट आंसर बताने की कोशिश करेंगे। आप सोचिए राइट आंसर क्या होगा। आलमगीर किस मुगल सम्राट की उपाधि थी? तो आलमगीर अगर पूछेगा किस मुगल सम्राट की उपाधि थी, ऑप्शन नंबर आपका डी राइट आंसर हो जाएगा, औरंगजेब का था। समझेंगे थोड़ा सा, आलमगीर मुगल सम्राट औरंगजेब के द्वारा जो मतलब है ये लिया गया था। इसका जो शासनकाल है अगर यह आपसे पूछता है सोलह सौ अंठावन से लेकर के सत्रह सौ सात ईस्वी तक रहा था। सत्रह सात, सत्रह सौ सात में इसकी मृत्यु हो गई थी। यह आप ध्यान रखेंगे, यह अकबर के बाद सबसे अधिक समय तक शासन करने वाला मुगल शासक था, ठीक है। अगर पूछता है कि इसकी मृत्यु जरा बताइए कहाँ पर, तो आपको अहमदनगर ध्यान रखना है, ठीक है। अहमदनगर में इसकी मृत्यु हो गई थी। और अगर पूछेगा कि राज्याभिषेक कहाँ पर, तो शालीमार बाग में इन्हीं का राज्याभिषेक हुआ था, ठीक है। इन्हीं के द्वारा जजिया कर जो है ब्राह्मणों पर फिर से लगाया गया था, ठीक है। चलिए नंबर सेकंड देखिए, इन चारों में से बताइए किसके लिए बनाए गए नियमों को विनय पिटक नामक पुस्तक में लिखा गया है। Option number C right answer हो जाएगा, बौद्ध संघ के लिए। निम्न में से किस राज्य के साथ बांग्लादेश अपनी सीमा साझा नहीं करता है? तो ऑप्शन नंबर देखिए, मेघालय, त्रिपुरा, असम के साथ करता है, लेकिन नागालैंड के साथ नहीं करता है। लूसेंट ऑब्जेक्टिव का आप लूसेंट और जो क्राउन ऑब्जेक्टिव है उसका क्लास देख लीजिएगा। इस तरह का क्लास आपको बहुत सारा मिल जाएगा और भी काफ़ी सारा क्लास अभी ऑब्जेक्टिव आना बाकी है, ठीक है। किसके साथ नहीं करता है तो देखिए ऑप्शन नंबर जो डी है नागालैंड, इसके साथ बांग्लादेश अपनी सीमा साझा नहीं करता है। त्रिपुरा के बारे में समझ लेंगे, त्रिपुरा तीनों और बांग्लादेश से घिरा हुआ है। भारतीय राज्य जो कि बांग्लादेश से अपनी सीमा साझा कर, सीमा साझा करता है, अगर बांग्लादेश के बारे में पूछता है तो ध्यान रखिएगा असम, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मेघालय और मिजोरम है, ठीक है। Man in white a book of cricket नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन नंबर सी मुकुल केशवन के द्वारा यह लिखा गया है। नंबर फाइव है, वर्ष 2020 में कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो option number B Shyama Prasad Mukherjee trust कर दिया गया। वर्ष 2020 में कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट का नाम बदलकर श्यामा प्रसाद मुखर्जी ट्रस्ट कर दिया गया है, ठीक है। चलिए नंबर सिक्स देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में योगदान के लिए दिया जाने वाला एक पुरस्कार है? ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार, एसएसबी आप ध्यान रखेंगे, विज्ञान और प्रौद्योगिकी प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में दिया दिया जाता है। इन चारों में से किसने सल्तनत पर सरकी वंश का शासन था? ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा राइट आंसर, जौनपुर सल्तनत पर सरकी वंश का शासन था, ठीक है। जौनपुर को भारत का सिराज भी कहा जाता है। जौनपुर की स्थापना पूछेगा फिरोज शाह तुगलक के द्वारा तेरह सौ उनसठ ईस्वी में, आपको ध्यान रख लेना है, तेरह सौ उनसठ ईस्वी में किया गया था, ठीक है। पूछ रहा है कि विश्व कुष्ठ दिवस प्रतिवर्ष जनवरी में मनाया जाता है, कब मनाया जाता है? तो option number A right answer हो जाएगा, तीस जनवरी को हर साल मनाया जाता है। कमायचा निम्न में से कहाँ के मांगनियारों द्वारा बजाए जाने वाला मुड़ी हुई वीणानुमा एक वाद्य यंत्र है? Option number B right answer, पश्चिमी राजस्थान में। खेलों और प्रतिस्पर्धाओं में उत्कृष्ट प्रतिभाओं को सम्मानित करने के लिए युवा मामले और और खेल मंत्रालय के द्वारा अर्जुन पुरस्कार दिए जाते हैं। इन्हें किस वर्ष में इसकी शुरुआत की गई थी? तो देखिए, खेल और प्रतिस्पर्धाओं में उत्कृष्ट प्रतिभाओं को सम्मानित करने के लिए युवा मामले और खेल मंत्रालय के द्वारा अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ इकसठ में 1961 ऑप्शन नंबर बी में किया गया था, ठीक है। अतरंजी खेड़ा पुरातात्विक स्थल निम्न में से कहाँ पर है? ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा राइट आंसर, कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश में है। बताइए कि 16 यार्ड हिट निम्न जो शब्द है निम्न में से किस खेल से संबंधित है? Option number B right answer हो जाएगा, फील्ड हॉकी से यह संबंधित है, ठीक है। चलिए 1977 में जनता पार्टी के अध्यक्ष कौन बने जिन्होंने प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई के साथ केंद्र में गठबंधन की सरकार बनाई थी? तो वर्ष 1977 में अगर पूछेगा चंद्रशेखर बने थे, ठीक है, जो कि आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। इन चारों में से किसका क्षेत्रफल के हिसाब से भारत में सबसे बड़ा प्रदेश है? ऑप्शन ए राइट आंसर जानते हो आप, राजस्थान हो जाएगा, ठीक है, राजस्थान है, फिर मध्य प्रदेश, फिर महाराष्ट्र, फिर है उत्तर प्रदेश। और समझ लेंगे कि भारत का क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से अगर पूछा सबसे छोटा राज्य का नाम जरा बताइए तो आपको गोवा बता देना है, ठीक है, सबसे छोटा राज्य अगर पूछेगा गोवा है। जनसंख्या के आधार पर सिक्किम जो है ये सबसे छोटा है, ठीक है, जनसंख्या के आधार पर अगर पूछता है तो सिक्किम आपका सबसे छोटा है। सांसदों द्वारा गांवों को गोद लेने से संबंधित एक योजना S Y S A G Y शुरू की गई थी। ए का अर्थ क्या है? तो आप जानते हैं कि सांसद आदर्श ग्राम योजना था, ठीक है, फुल फॉर्म इसका। तो ए से आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, सांसद ए से, सांसद ए से आपका आदर्श होता है। निम्न में से कौन सा अरुणाचल प्रदेश का एक जिला सह पर्यटन हॉट स्पॉट है? Option number D right answer Tawang होगा। दंडकारण्य का पठार किस राज्य में स्थित है? छत्तीसगढ़ हो जाएगा राइट आंसर। ऑप्शन नंबर 17 का सी बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में से कौन मुद्रा राक्षस के रचनाकार हैं? विशाख दत्त के द्वारा लिखा गया है। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद नागरिकता से संबंधित है? ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद 5 से 11 नागरिकता से संबंधित है। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल बताना है कौन थी? तो ऑप्शन बी राइट आंसर यहाँ पे आपको दिख रहा है, लॉर्ड माउंटबेटन हो जाएगा right answer. Number 21, Haldibari Chilahati rail link Bharat को किस देश के साथ जोड़ता है? भारत और बांग्लादेश की लगभग छप्पन वर्ष के बाद न कहिए कि अगस्त 2021 में हल्दीबाड़ी चिल्हाटी रेल मार्ग पर मालगाड़ी का नियमित संचालन फिर से शुरू किया गया है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। भारत और बांग्लादेश के बाद बांग्लादेश के बीच हल्दीबाड़ी चिल्हाटी रेल लिंक योजना चलती है। बिजली क्षेत्र में कौशल विकास के लिए पहला skill development centre for excellence निम्नलिखित में से किस शहर में स्थापित किया गया है? तो नंबर टू ट्वेंटी टू का राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, गुरुग्राम में किया गया है। बताइए कि लोचपूर्ण मांग की स्थिति में कीमत में जो वृद्धि होने पर क्या होगा? ज़्यादा टाइम चाहिए होगा तो वीडियो को रोक लिया करिएगा। कुल आम कुल आगम जो है ना ये घट जाता है, ठीक है। चलिए देखिए, भारत इजरायली कार्मेल का उत्पादन शुरू करेगा। कार्मेल बताना है कि क्या है। ऑप्शन नंबर ए राइफल है। देखिए अभी लेटेस्ट मतलब टेक्नोलॉजी पर कहिए असॉल्ट राइफल जो है अराद और कार्मेल भारत में निर्मित होगा। मध्य प्रदेश में मेक इन इंडिया के तहत इसका उत्पादन किया जाना है, ठीक है। जिगर शब्द संबंधित है किस चीज़ से? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, बिलियर्ड से संबंधित है। आयरिश सागर कहाँ पर स्थित है? आयरिश सागर दक्षिणी और जो आपका उत्तरी सीमा पर अटलांटिक महासागर है उसी के साथ आयरलैंड कहिए और यूनाइटेड किंगडम का जो द्वीप है इन दोनों के बीच में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर ये आपका यहाँ पे डी होना है, ब्रिटेन के कहाँ पर? पश्चिम में है।
निम्न में से किस स्थल पर भगवान बुद्ध ने चार महान सत्य पर अपना प्रथम उपदेश दिया था? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर, सारनाथ में। समाज के साथ सीमित उत्पादक संसाधनों के कारण अपेक्षाकृत दुर्लभ वस्तुओं के बीच चयन की समस्या को इन चारों में से किसकी मदद से नियंत्रित किया जा सकता है? ऑप्शन नंबर सी, उत्पादक संभावना वक्र के मदद से चित्रित किया जा सकता है। सी राजगोपालाचारी निम्न में से किस राज्य में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व ये किए थे? 29 का ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे हो जाएगा कहाँ पर? सी, तमिलनाडु। 12 मार्च 1930 आप ध्यान रखेंगे, 1930 को महात्मा गांधी ने नमक पर टैक्स लगाने के लिए अंग्रेजों के के फैसले के खिलाफ अहमदाबाद का जो आपका साबरमती आश्रम है वहीं से नमक सत्याग्रह की शुरुआत इन्होंने किए थे, ठीक है। और सी राजगोपालाचारी ने तमिलनाडु राज्य में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किए थे। नंबर थर्टी है, दिल्ली की पहली और अंतिम महिला शासिका का नाम बताना है। रजिया सुल्तान, आपका option number C right answer है। पदावली कीर्तन मध्यकालीन पश्चिम बंगाल जो कि पंद्रहवीं से सत्रहवीं शताब्दी में कह रहा है कि इन चारों में से किसकी प्रशंसा में रचित गीतों को संदर्भित करता है? Option number B right answer हो जाएगा विष्णु का, भगवान विष्णु का। देखिए, कंटक शोधक नामक न्यायालय का प्रचलन किस साम्राज्य में था? मौर्य साम्राज्य, option number D right answer यहाँ पे है। निम्न में से किस राज्य में राज्यपाल को कानून और व्यवस्था तथा उससे संबंधित उसके कार्यों में निर्वहन के संबंध में संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर एच के तहत विशेष जिम्मेदारी दी गई है? Option number D right answer हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश में। निम्न में से कौन इंडियन प्रीमियर लीग यानी कि आईपीएल के संस्थापक और पहले अध्यक्ष और कमिश्नर थे? आपको पता होना है कि वर्ष 2008 से आईपीएल की शुरुआत की गई है और option number A Lalit Modi इसका राइट आंसर हो जाएगा। आईडीबीआई यानी कि भारतीय औद्योगिक विकास बैंक का मुख्यालय निम्न में से किस राज्य में स्थित है? महाराष्ट्र में है। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसकी स्थापना पूछता है तो 1 जुलाई उन्नीस सौ चौंसठ को इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। नीति आयोग एवं भारतीय राष्ट्रीय एकता परिषद के अध्यक्ष निम्न में से कौन है? Option number A right answer प्रधानमंत्री होते हैं। निम्न में से कौन सी नदी गुजरात राज्य में अरब सागर की कैम्बे की खाड़ी यानी कि खंबात की खाड़ी में गिरती है?
ऑप्शन बी ताप्ती नदी। निम्नलिखित में से किस राज्य में प्रत्येक वर्ष इको रिट्रीट उत्सव मनाया जाता है? थर्टी एट का ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, ओडिशा में इको रिट्रीट उत्सव मनाया जाता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा किस दिन को पूर्ण स्वराज दिवस घोषित किया गया था? थर्टी नाइन का ऑप्शन नंबर बताइए। छब्बीस जनवरी 1930 आपका right answer option number A हो जाएगा। बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? बिहार का जो प्रथम मुख्यमंत्री है वो डॉक्टर श्री कृष्ण रहे थे, ठीक है। चलिए नंबर फोर्टी वन देखिए, जयप्रकाश नारायण को कौन सी उपाधि दी गई है? तो लोकनायक जयप्रकाश नाम से आप उन्हें जानते हैं, ठीक है। निम्न में से किस कॉलेज में गांधी जी ने पढ़ाई की थी? गांधी जी का कॉलेज के बारे में आपको बताना है। फोर्टी टू का राइट आंसर क्या होगा? तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा ए, सामलदास कॉलेज भावनगर से वे पढ़े थे, ठीक है, गुजरात में थे ये, ठीक है। इनमें से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में सक्रिय भाग लिया था? नाम बताइए। फोर्टी थ्री का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे देखिए, नाना साहब कानपुर से, बेगम हजरत महल लखनऊ से और मौलवी अहमदुल्ला जो है फैजाबाद से। बीपीएससी का जो भी जस्ट आपको सेट करवाया गया था उसमें भी सेम क्वेश्चन एक तरह से ही कहिए कि आया था। बताइए, यहाँ ऑप्शन नंबर डी टिक करिएगा उपरोक्त सभी। किस अधिनियम के बारे में जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि हमें एक ऐसी कार दी गई है जिसमें ब्रेक थे परंतु इंजन ही नहीं था? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। 1935 के अधिनियम के तहत पंडित नेहरू ने ये बात कहे थे, ठीक है। नंबर 45 बताइए, दांडी यात्रा कितने दिन चली थी? तो गांधी जी के द्वारा 12 मार्च 1930 को स्टार्ट किया गया था, जो कि 78 अनुयायियों के साथ स्टार्ट किए थे। 375 किलोमीटर का डिस्टेंस तय करना था, ठीक है। और 6 अप्रैल 1930 को दांडी में नमक कानून का उल्लंघन कर देश में आंदोलन शुरू किया गया था। टोटल अगर दिन पूछता है तो ऑप्शन नंबर सी देख लीजिएगा, 24 दिन टोटल लगा था। प्राचीनकारी यानी कि पेट्राट्यूरा निम्न में से किससे संबंधित है बताइए। ऑप्शन नंबर ए, दीवारों के अर्ध कीमती पत्थर जड़कर फूलों की नक्काशी करना संबंधित है, ठीक है। किस मुगल शासक ने चित्रकारी के लिए कारखाने बनवाए थे, नाम उसका क्या था? तो ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा नंबर बी सही जवाब, अकबर के द्वारा बनाया गया था, ठीक है। और आपको एक बात समझिएगा कि मुगल सम्राट अकबर के ही काल में पहली बार भित्ति चित्रावली की शुरुआत की गई थी। अकबर के चित्रकार में दसवंत, बसावंत, महेश, फिर आपका जो लाल थे, आ, सावल थे, सावलदास करके थे, ये अब्दुल सम्मद थे, ये सारे काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से सवाल बन के आता है, ध्यान रखेंगे। बंगाल में द्वि शासन प्रणाली किसके द्वारा लागू की गई थी? 48 का right answer option number C Robert Clive के द्वारा, ठीक है। बंगाल में द्वैत शासन प्रणाली वर्ष 1765 में रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा ही स्टार्ट किया गया था, ठीक है। और ये जो आपका द्विशासन व्यवस्था है 1972 तक मतलब कंटिन्यू कहिए कि एक तरह से रहा था। इनमें से किसने वर्ष अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में आयोजित धर्म संसद में भाग लिया था? स्वामी विवेकानंद, आप जानते हो, ऑप्शन नंबर बी सही जवाब हो जाएगा। वर्ष 1923 में स्वराज पार्टी का गठन किसने किया था?
स्वराज पार्टी का गठन 1923 में चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू के द्वारा करवाया गया था, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। चलिए नंबर 51 देखिए, यहाँ से साइंस का क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। निम्न में से कौन सी एसआई इकाई है जो किसी पदार्थ की मात्रा को मापने के लिए उपयोगी होती है? Option number A right answer हो जाएगा मोल। देखिए बिहार सचिवालय के लिए आप लोगों को स्पीडी साइंस का क्लास दिया जा चुका है, उसे आप ज़रूर देखिएगा, काफ़ी हेल्प आपको वहाँ से मिलेगा। एग्जाम में आप मानिए एक तरह से बहुत ही ज़्यादा कम टाइम है। साथ ही साथ प्लेटफॉर्म का साइंस का भी क्लास आपके लिए है, उसे आप देख लीजिएगा, उसे भी बहुत ही जल्द आप कंटिन्यू, क्लास स्टार्ट हो चुका है, कंटिन्यू आपका रहेगा वो भी। वेबर प्रति सेकेंड इन चारों में से किसके बराबर होता है? 52 का राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए राइट आंसर वोल्ट के। बताइए कि पार्सिक इन चारों में से किसकी एक इकाई होती है? 53 का राइट आंसर हो जाएगा लंबाई की इकाई, ऑप्शन नंबर आपका डी राइट आंसर हो जाएगा। बताइए कि किस तत्व के परमाणु हाइड्रोजन के साथ मिलकर जल बनाते हैं? ऑक्सीजन तत्व जो तत्व के परमाणु हाइड्रोजन के साथ मिलकर एच टू ओ यानी कि जल बनाते हैं। जल का पीएच मान पूछता है, ऑप्शन नंबर, ऑप्शन तो है नहीं, मतलब जल का पीएच मान अगर पूछता है तो सात आपको बताना है, ठीक है। चलिए बताइए निम्न में से कौन सा रोग बैक्टीरिया यानी कि जीवाणु से होता है? 55 का ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा, डिप्थीरिया जो है ना ये बैक्टीरिया यानी कि जीवाणु के द्वारा होता है। बताइए कि अधिकांश रोगकारक सूक्ष्मजीवी किस तापमान पर सबसे तेज बढ़ते हैं? तो ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा यहाँ पे 25 से 40 डिग्री के बीच में होता है, तो ये आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी बी टिक करिएगा, सैंतीस डिग्री राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से स्टोरेज की सबसे बड़ी इकाई होती है कौन सी? ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा टेराबाइट, ठीक है। देखिए एक बात समझिएगा, एक अगर बाइट बराबर पूछता है तो कितना होता है? तो एक बाइट में आठ बीट आपको ध्यान रखना है, ठीक है। मेगाबाइट आपका यहाँ पे दिया हुआ, अगर एक मेगाबाइट आपसे पूछ ले, यहाँ पे एक लिखना है, एक मेगाबाइट अगर कितना होता है तो दस सौ चौबीस किलोबाइट आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगर आपसे पूछता है कि गीगाबाइट है, एक गीगाबाइट बराबर कितना, तो दस सौ चौबीस मेगाबाइट ध्यान रखेंगे। और आपका टेराबाइट यहाँ पे है तो एक टेराबाइट बराबर एक हज़ार चौबीस गीगाबाइट होगा, जी बी लिखा जा रहा है, ठीक है। ऑप्शन ए राइट आंसर है। हायाबुसा टू मिशन किस अंतरिक्ष एजेंसी का मिशन है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, जे ए एक्स ए का है, ठीक है। जापानी अंतरिक्ष एजेंसी है, इसका ही यह मिशन है। सितारों के टिमटिमाने का कारण है, क्या कारण है? तो 59 का ऑप्शन नंबर ए, सितारों के प्रकाश का वायुमंडलीय अपवर्तन, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। जानवरों में संग्रहित होने वाला प्राकृतिक बहुलक ग्लाइकोजन क्या है, क्या है ग्लाइकोजन क्या होता है? ऑप्शन नंबर डी पॉलीसेकेराइड आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
नंबर 61 बताना है कि किसी परमाणु के तीसरे कक्ष में इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग है कितना है? 61 का राइट आंसर देखिए, यहाँ इसको आपको सॉल्व करना है, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर आप यहाँ पे सॉल्व करके कमेंट करके बताइएगा, अगर आपको राइट आंसर पता हो नेक्स्ट क्लास में इसको आपको बता दिया जाएगा। चलिए 62 देखिए, पाश्चुरीकरण, पाश्चु एक मिनट, बताइए कि पाश्चुरीकरण की प्रणाली के दौरान किस ताप पर दूध को 30 मिनट तक गर्म किया जाता है? ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा, पैंसठ डिग्री पर गर्म किया जाता है, ठीक है। बताइए कि कोशिका झिल्ली में सर्वाधिक प्रचुर लिपिड है, क्या है? 63 का ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा राइट आंसर, फास्फोलिपिड आपका कोशिका झिल्ली में सर्वाधिक प्रचुर लिपिड अगर पूछता है तो फास्फोलिपिड आपका राइट आंसर है। कैल्शियम की कमी से बच्चों में होता है, क्या होता है? तो ऑप्शन नंबर बी रिकेट्स नामक बीमारी आप जानते हो। बताइए इन चारों में से किसमें ग्लाइकोजन, पॉलीबीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटा ब्यूटाइरेट कण, सल्फर कण और गैस रिक्तियां शामिल होती है? 65 का ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा सी राइट आंसर, कोशिका द्रव्य में होता है। पक्षियों के वैज्ञानिक अध्ययन को इन चारों में से क्या कहा जाता है? ऑप्शन नंबर बी ऑर्थियोनोलॉजी के नाम से आप जानते हैं। पक्षियों को वैज्ञानिक अध्ययन को ऑर्थियोनोलॉजी कहा जाता है, ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है, ठीक है। सबसे लंबे पंख फैलाव वाला विशालतम समुद्री पक्षी निम्न में से कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर आपका सी वंडरिंग अल्बाट्रॉस आपका राइट आंसर हो जाएगा, सबसे लंबे पंख फैलाव करने वाला होता है। समुद्र तल पर मानक वायुमंडलीय दबाव और 45 अक्षांश पर पानी का क्वथनांक सेल्सियस पैमाने पर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा 100 डिग्री सेल्सियस सेल्सियस होगा, ठीक है। पानी लगभग 100 डिग्री मानक वायुमंडलीय दबाव पर उबलता है, आप जानते हो, ऑप्शन सी राइट आंसर है। निम्न में से किस खनिज से आतिशबाजी की आतिशबाजी में हरा रंग जो है ये उत्पन्न होता है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर, बेरियम में होता है। निम्न में से सबसे मीठी चीनी कौन सी होती है? ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा, फ्रुक्टोज सबसे मीठी चीनी होती है। निम्न में से कौन सा कौन सा एक सच्चा फल नहीं है इन सब में से? 71 का सेब हो जाएगा, सच्चा फल नहीं है। अंगूर, खजूर और आलू बुखारा जो है ये सच्चा फल में आता है। फलियां अत्यधिक पौष्टिक होती हैं क्योंकि उनमें प्रचुर मात्रा में होता है, क्या होता है? प्रोटीन पाया जाता है। Option number B right answer है। बताइए कि लौंग जो कि एक मसाला है, पौधे के किस भाग से यह प्राप्त किया जाता है? ऑप्शन नंबर डी फूल की कली से प्राप्त किया जाता है। नंबर 74 मांसपेशियों में दर्द के उपचार में उपयोग किए जाने वाला विकिरण का नाम बताइए क्या होता है? तो option number A right answer, infrared, infrared का यूज किया जाता है। नंबर 75 गर्म करने पर एक अर्धचालक का प्रतिरोध क्या होगा?
ऑप्शन नंबर बी घट जाता है। देखिए अर्धचालक यानी कि सेमीकंडक्टर को गर्म करने पर प्रतिरोध का मान घटता है, क्योंकि अर्धचालक के लिए प्रतिरोध तापीय गुणांक का मान क्या होता है, ऋणात्मक होता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स अभी आपने टोटल 75 क्वेश्चन देखा जो कि आपके बिहार सचिवालय के लिए स्पार्क पब्लिकेशन के बुक से आज का सेट नंबर फोर लिया गया था। आशा करता हूँ कि क्लास अच्छा लगा होगा। क्लास अगर अच्छा लगे तो अब आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप पे ज्वाइन हो जाएंगे। मैथ्स का क्वेश्चन रीजनिंग का है उसे आप देख लीजिएगा, ठीक है। अगर क्लास अच्छा लगा होगा तो वीडियो को आप लाइक ज़रूर कर देंगे। अगर आपके कोई दोस्त वगैरह भी होंगे तो bssc की तैयारी कर रहे होंगे, उनके पास भी आप चाहें तो इसे शेयर कर दीजिएगा ज़रूर, ठीक है। साथ ही साथ अगर आप सड़सठवीं bssc, अड़सठवीं bssc, बिहार सचिवालय इंटर लेवल का भी तैयारी करना चाहते हो, बिहार एसआई आपका जो कि बहुत ही जल्द आने वाला है, अगर उसकी भी तैयारी कर रहे हो, करना चाहते हैं तो आप चैनल से जुड़ जाइएगा। काफ़ी सारा सीट आपके लिए अवेलेबल है, आप एक बार आकर चेक करिएगा, प्ले लिस्ट में आकर देख लेंगे, ठीक है। अगर आपको क्लास अच्छा लगेगा तो आप क्लास के साथ बन जाइएगा, यानी कि चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा। चलिए मिलते हैं बहुत ही जल्द एक और नए क्लास के साथ।